असलाम लेकूम, आज मैं गुलाब जामन की रेसिपी शियर करूंगी इफ यू लाइक माई रेसिपी, सब्सक्राब माई चैनल और प्रेस तबल आइकन एक पैन में एक कप चीनी और दो कप पानी एड़ करें जिस कप से शुगर मेशर करेंगे, वोसी से जो है वाटर भी मेशर करिएगा अब इसे लो फ्लेम पे हम डिसॉल्फ करेंगे बीच बीच में चमच चलाते रहें, अगर आपकी चीनी थोड़ी मोटी है, ग्रैनिलेटिड है शुगर डिजॉल्फ हो गई है, अब वन टेबिल स्पून रोज वाटर, कौटर टी स्पून इलाची पाउडर डाला में ने और अच्छे से इसे मिक्स कर लिया शीरा भी तक बॉयल नहीं हुआ है थोड़ा सा जर्दा रंग डालेंगे इसमें, इससे कलर अच्छा आ जाता है पॉशीरा बॉयल होने लग गया है, मजीद 2-3 मिनट तक पकाएंगे, फ्लेम आफ कर दें सुका दूद लिया है, वन कप ये मैंने नीडो का सुका दूद लिया है, इसमें जाधा अच्छी बनती है मैदा है, वन टेबिली स्पून इस तरह भर के लेना है फाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर लेंगे इलाची पाउडर साथ में एट करेंगे अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे वन टेबिली स्पून की एट करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करें मिक्स जो है आपने फिंगर टिप्स से करना है इसको हदेली का इस्तिमाल विल्कु भी नहीं करना अच्छे से मिक्स हो गया यह देखें आप इस तरह करेंगे और यह क्रम्बल बनेगा इसका अब हम इसमें अंडा शामिल कर देंगे एक अधर जो के रूम टेंप्रेचर पर लेना है अब इसे स्पून की मदद से हम मिक्स कर रहे हैं अब इसकी डो तयार करेंगे हम आज्टेली की मदद से बिल्कुल भी नहीं हमें गूनना फिंगर चिफम्ख की मदद से से सिर्फ हमे इसको मिक्स करना है आटा नहीं गूलना है में इसका इसका एक बाल बनाकर देखेंगे अगर उसमें कोई क्रैका हा और एड़ कर दें इस तरह से आप एड़ेस्ट कर सकते हैं अपने मिक्स्टर को यह हमने इसका बॉल बनाया और देखे कोई भी क्रैक नहीं आ रहा है इसमें तो यह एक कड़ाई में ऑईल गरम कर लें ऑईल जादा गरम नहीं होना चाहिए कम गरम होगा ओईल अब इसमें गुलाब जाओन डाल देंगे और हम वेट करेंगे जब तक गुलाब जाओन के साइड्स में बबल्स ना आना शुरू हो जाए बबल्स आना शुरू हो गए इसका मतलब यह है कि हमें परफेक्ट टेंपरेचर मिल गया है जिस पे हमें अपने गुलाब जाओन एड़ करना है अब बाके के गुलाब जाओन भी एड़ कर देंगे और क्राओड नहीं करना क्योंकि हमें इसे हिलाना है कंटिनियसली इस तरह से हिलाएंगे ताके जो है कलर अच्छे से कलर आजाए गुलाब जाओन पे और फ्लेम जो है में मीडियम लो रखनी है तेज आँच पे यह जल जाएंगे साथ से आठ मिनट में यह फ्राइ हो जाएंगे आपको जिस तरह का कलर चाहिए उतना आप इसको फ्राइ कर लें यह मैंने एक बॉल में निकाल ली है अब इसमें हम शीरा डालेंगे शीरा बहुत ज़्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए और ठंडा भी नहीं होना चाहिए गरम शीरा हमें डालना इसमें साथ ही बदाम और पिस्ते से गार्निश करें एक दो घंटे तक इसे रेस्ट पे रखें ताके शीरा बिल्कुल अच्छे से चस्ब हो जाए इसके अंदर दो घंटे हो गए हैं हमें आपको इसको तोड़के दिखाती हूँ के अंदर से कैसी बनी है ये बहुत ही सॉफ्ट और अंदर से जूसी बनी है ये दो टो लाइब को में अजिए वाइब दिखाती हूँ